मोटोरोला ने हाल ही में काफ़ी इंटरेस्टिंग स्मार्टफोन्स लॉन्च किए थे, moto g84 और अब लॉन्च कर दिया है ये moto G54। ये India का पहला smartphone है जिसमें MediaTek Dimensity 7020 processor use किया गया है। देखते रहिए। अब इसकी जो बॉक्स पैकिंग है ये थोड़ी सी अलग है। बॉक्स में आपको ये हैंडसेट मिलने वाला है जो कि काफ़ी एक्साइटिंग दिखता है और ये सिलिकॉन केस के साथ में आता है। सिलिकॉन केस के अलावा सिम ट्रे इजेक्टर पिन, कुछ बुकलेट्स और 33 वाट का charger plus USB to type C cable भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। तो ये बेसिकली स्टैंडर्ड टाइप की पैकिंग है। इस हैंडसेट में ये हाइब्रिड स्लॉट दिया हुआ है। आप दो नैनो सिम या फिर एक नैनो सिम और एक microSD card यूज़ कर पाएंगे। लुक्स की बात करें तो काफ़ी एलिगेंट डिज़ाइन है, आई कैची है और देखिए किस प्रकार से लाइटिंग कंडीशन में आपको ये ग्रेडियंट फिनिशिंग देखने को मिलता है। बैक साइड काफ़ी स्मूथ है। वज़न है 192 ग्राम्स। एक्चुअली वज़न काफ़ी इंप्रेसिव है 192 ग्राम्स। वो इसलिए क्योंकि ये जो हैंडसेट है ये 6000 एम एच की बैटरी के साथ में आता है। वैसे यकीन नहीं होता है कि ये जो हैंडसेट है इसमें 6000 एम एच की बैटरी है, उतना हैवी नहीं लगता है। ये ultra premium three D PMMA finish के साथ में आता है और ख़ास करके जो पर्ल ब्लू कलर है ये मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। और इसके जो बेजल्स है ये भी थिन है। ये water-repellent भी है, IP52 certified. अगर आप ज़्यादा वीडियोस देखते हैं तो ये smartphone आपको काफ़ी पसंद आ सकता है, इसलिए क्योंकि एक तो 6.5 इंचेस का Display है, फुल HD+ रेजोल्यूशन, और जो Display की क्लैरिटी है प्लस जो कलर्स ये रिप्रोड्यूस कर रहा है काफ़ी इम्प्रेसिव है। ये HDR10 सपोर्ट के साथ में आता है, 240 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग सपोर्ट है, प्लस ये वेरिएबल रिफ्रेश रेट भी सपोर्ट करता है। मैक्सिमम रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज, मिनिमम 30 हर्ट्ज। तो काफ़ी बढ़िया Display है और धूप में भी ये जो Display है काफ़ी बढ़िया तरीके से विजिबल है। अगर आपको वीडियोस देखने का शौक है तो जो एक्सपीरियंस है काफ़ी अमेजिंग होने वाला है इस पर, इसलिए क्योंकि ये स्टीरियो स्पीकर्स के साथ में आता है। अमेजिंग ऑडियो एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है। तो ये देखिए, ये है इसका डिफ़ॉल्ट इंटरफेस और ये नियर स्टॉक एंड्रॉयड एक्सपीरियंस आपको देने वाला है। ये सेगमेंट फर्स्ट smartphone है जो कि twelve G B two fifty six G B options में अवेलेबल होगा। ये हैंडसेट तकरीबन 14 5G बैंड्स सपोर्ट करता है। रियर साइड पर 50 मेगापिक्सल और 8 मेगापिक्सल डुअल कैमरा सेटअप दिया हुआ है। अल्ट्रा वाइड मैक्रो सपोर्ट के साथ में आता है और फ्रंट साइड पर 16 मेगापिक्सल कैमरा दिया हुआ है। ये हैंडसेट OIS सपोर्ट के साथ में भी आता है, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन। ये कुछ सैम्पल्स हैं। पोर्ट्रेट शॉट्स बहुत ही बढ़िया शूट करता है। कलर रिप्रोडक्शन मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, कॉन्ट्रास्ट भी काफ़ी अच्छा है, स्किन टोन्स भी काफ़ी अमेजिंग है और जो कलर्स रिप्रोड्यूस कर रहा है वो भी काफ़ी बढ़िया है। ये देखिए कुछ और शॉट्स हैं जो कि मैंने अगेंस्ट द लाइट शूट किया हुआ है, ये भी काफ़ी बढ़िया आ चुका है, ये देखिए। एंड, uh, ये है लॉन्ग शॉट जो कि मैं अक्सर शूट करता हूँ। यहाँ पर मैंने अलग-अलग फिल्टर ऑप्शंस यूज़ किया है जो कि आपको हर एक smartphone के साथ में मिलता है। लुक एंड फील काफ़ी हद तक चेंज करता है और कुछ शॉट्स को तो ये एकदम अमेजिंग बनाता है। ये देखिए कुछ और शॉट्स जो कि मैंने फ़िल्टर ऑप्शन यूज़ करके शूट किया हुआ है, काफ़ी अमेजिंग। नाइट शॉट्स भी काफ़ी अच्छा शूट करता है, ये देखिए। कैमरा क्वालिटी अगर मैं कहूँ तो ये above average to excellent category का है। ऑफ कोर्स जितना बढ़िया कैमरा नॉलेज होगा आपको, उतना बढ़िया शॉट्स आप इसके साथ में शूट कर पाएंगे। ये टेन एटी पी वीडियो है जहाँ पर मैं चल के रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इस सेगमेंट में ये मोस्ट पावरफुल प्रोसेसर के साथ में आता है। पहला smartphone है जिसमें MediaTek Dimensity 7020 processor use किया गया है। और ये देखिए, ये है एंटूटू बेंचमार्क स्कोर, काफ़ी इंटरेस्टिंग, अमेजिंग। ये हैंडसेट पावरफुल है और ये ज़्यादा हीटअप भी नहीं होता है। हाई एंड एप्लीकेशंस या फिर गेमिंग यूज़ के लिए ये एकदम परफेक्ट है। इसमें जो MediaTek Dimensity 7020 processor use किया गया है, इसे आप स्नैपड्रैगन 695 के साथ में कंपैरिजन कर सकते हैं। इनफैक्ट उससे बेहतर Performance ये देने वाला है। तो ये देखिए, जो गेम है काफ़ी स्मूथली चल रहा है इस पर। तो जो Moto G54 5G smartphone जो है, इसकी सबसे बढ़िया चीज़ मुझे ये लगी कि एक तो ये सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी के साथ में आता है। इसका जो हैंड फील है बहुत ही बढ़िया है, आपको ऐसा महसूस नहीं होगा कि इसमें इतना ज़्यादा बैटरी है। अगर आप ज़्यादा वीडियोस देखते हैं बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि आप ज़्यादा देर तक वीडियोस देख पाएंगे। सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी आप इमेजिन कर सकते हैं कि कितना बैटरी लाइफ आपको दे सकता है फाइव थाउजेंड एम एच कैपेसिटी के कंपैरिजन में। और वीडियो वॉचिंग के समय आपको स्टीरियो इफेक्ट्स मिलता है, प्लस गेमिंग के दौरान भी आपको स्टीरियो इफेक्ट्स मिलता है क्योंकि इसमें स्टीरियो स्पीकर्स दिया हुआ है। Display की क्वालिटी भी मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। और ये जो हैंडसेट है ये डायमेंसिटी 7020 processor के साथ में आता है। एक्सीलेंट Performance आपको इस प्राइस में मिलने वाला है। वैसे जो हैंडसेट है इसका जो प्राइसिंग है eight G B one twenty eight G B वाला जो वेरिएंट है ये आपको पड़ जाएगा तकरीबन fifteen thousand nine hundred and ninety nine rupees. लेकिन ऑफर्स के साथ में अगर आप वो जो ऑफर्स हैं उनका लाभ लें तो जो इफेक्टिव प्राइसिंग है वो हो जाएगा तकरीबन फोर्टीन ट्रिपल नाइन। काफ़ी बढ़िया प्राइसिंग है। तो अगर आप एक नया smartphone खरीदने का सोच रहे हैं तो आप डेफिनेटली इसे कंसिडर कर सकते हैं। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।